अगर आप अपनी SIM को पोर्ट कराना चाहते हैं तो किस तरीके से करा सकते हैं अगर आप के पास V-SIM है और V-SIM को आप Airtel में पोर्ट कराना चाहते हैं तो इसकी दोस्तों एक प्रोसीजर है तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं तो जल्दी से वीडियो क लाइक कर दीजे और वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक SMS टाइप करना होगा पोर्ट यानि कि इसे Capital में लिखना होगा इसके बाद जो Mobile Number को आप पोर्ट कराना चाहते हैं उसी Mobile Number से आपको उ इसे Sign करते हैं तो यह Sign नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे आपको वी के जो बहुत सारे प्लान देखने को मिल जाते हैं बहुत से ऐसे प्लान है जिसमें आपको यहाँ पर Outgoing SMS की जो Validity है और Outgoing SMS की सूधा है आपको देखने को नहीं मिलती है तो इन प्लान में दोस्तो आप SMS नहीं कर पाएंगे अगर आप port वाला message करना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तो आपको unlimited pack यहाँ पर डलाना होगा, तो minimum plan pack दोस्तो 149 का आता है इसमें आपको SMS वगेरा देखने को मिल जाते हैं आपर आप देख सकते हैं, तो इस plan से आपको एक plan select करना वड़ता है इस plan के साथ truly unlimited calling है पर अलावा दोस्तो 1.5 GB per day का जो आपको data देखने को मिल जाता है और 28 days की validity है, और इसमें आपको Airtel Extreme app और Wing Music वाली app देखने को मिल जाती है तो दोस्तो इस plan को आप apply कर सकते हैं और दोस्तों अगर आपको यहाँ पर port कराना है तो minimum आपको इतना recharge करना पड़ेगा अगर आप 7949 का कराते हैं तो इसमें आपको SMS देखने को नहीं मिलेगा तो यह कुछ procedure हो चुकी है दोस्तों उमीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफी आपके लेगा ऐसा इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राब कर लिजे वीडियो को लाइक कर लिजे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई